नमस्कार। प्रस्तुत है शरतचंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा हुआ उपन्यास चरित्रहीन का अट्ठाईसवां भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछली भाग की कहानी। दिवाकर और किरणमयी को एक ही कमरे में पाकर उपेन का सिर लज्जा से झुक जाता है। इधर अघोरमयी भी बहू को लज्जित करने का कोई अवसर नहीं छोड़ती। पर किरणमयी तटस्थ है, वो किसी से कोई बहस नहीं करती, वह मन ही मन कुछ निश्चय कर चुकी होती है। उपेन किरणमयी को घृणा से देखते हैं और दिवाकर को अपना बोरिया बिस्तरा बांधकर चलने को कहते हैं। अघोरमयी कहती है कि अमावस की रात को किसी का जाना अच्छा नहीं होता, कल सवेरे ले जाना, हम ना रोकेंगे। उपेन के चले जाने के बाद किरणमयी को और कोई रास्ता नहीं सूझता। फिर वो अपने मेहरी का सहारा लेकर एक योजना बनाती है। मेहरी बताती है कि उसकी छोटी बहन अराकान में है, तुम वहाँ चली जाओ, गाड़ी का इंतज़ाम वो कर देगी, जहाज़ कल सुबह छूटेगी। सवेरे होने के पहले ही किरणमयी दिवाकर को जगाकर अपने साथ चलने को कहती है। दिवाकर कहता है कि वो लाचार है, उपेन दादा की बात नहीं टाल सकता। किरणमयी कहती है कि कौन उपेन दादा, क्या वो मुझसे भी बढ़कर तुम्हारे अपने हैं? गाड़ी खड़ी है, चलो। दिवाकर पूछता है कहाँ, पर वह नहीं बताती और सीधे उसे लेकर जहाज़ पर चली जाती है। जब तक दिवाकर कुछ समझ पाता, जहाज़ चल पड़ता है और उसकी आँखों में आँसू भर आते हैं। अब सुनते हैं आगे की कहानी। बहुत देर तक इसी तरह निश्चल भाव से बैठे रहने के बाद एकाएक उसे यह ख्याल आया कि बहुत देर हो गई, दिवाकर अभी तक नहाकर नहीं लौटा। उसने एक बार बाहर जाकर देखा, दिवाकर का कहीं पता नहीं। लौटकर दरवाज़ा बंद करके फर्श पर बैठते ही उसके मुँह से आप ही निकल पड़ा, आह, यह भी भाग्य में लिखा था। इसके बाद ही उसकी दोनों आँखों का जल मुक्ताहार की तरह बरसने लगा। बाहर आकर दिवाकर स्थिर नहीं हो सका। वह इधर उधर घूमते टहलते टहलते जहाज़ के जिस हिस्से में तीसरे दर्जे के यात्री सिकुड़े हुए बैठे थे, वहाँ उतर गया और भिन्न भिन्न प्रदेशों के अन्य जातियों के यात्रियों में अपने आप को बहलाए रखने के लिए राह खोजता फिरने लगा। इस भारतवर्ष में कितनी विभिन्न जातियाँ हैं, कितने प्रकार की भिन्न भिन्न पोशाकें और पहनावे हैं, कितनी अज्ञात भाषाएँ प्रचलित हैं, यह आज पहले पहल देख सुनकर दिवाकर विस्मय से अवाक हो गया। जहाज़ के इस खोल के भीतर उस जनता और अनेक प्रकार की भाषाओं के सम्मिश्रण से जो अद्भुत कोलाहल हो रहा था, वह कैसा विचित्र था। दिवाकर सीढ़ी से नीचे उतर गया और निर्वाक विस्मय से स्तब्ध होकर खड़ा रह गया। थोड़ी सी जगह पर दखल जमाने के लिए यात्रियों के बीच कुछ देर पहले जो प्रबल धक्कम धक्का, ठेला ठेली और ज़बरदस्त तर्जन गर्जन चल रहा था, वह अब थम गया था। यात्री लोगों ने अपने दखल किए हुए स्थानों पर बिस्तर बिछाकर सामान का बेड़ा खड़ा करके भरसक निरापद होकर अब अपने पड़ोसी की ओर ध्यान देने की फुर्सत पाई थी।
हर एक हर एक का संतोषजनक परिचय पाने के लिए उत्सुक होकर ज़ोर ज़ोर से बोल रहा था। दिवाकर ने समझ लिया, यह कोलाहल उसी की समष्टि है। एक और दिवाकर की नज़र पड़ते ही एक बंगाली उठकर चिल्लाने लगा, बाबू महाशय, जरा इधर आइए इधर आइए। इसके पास एक मज़बूत काठी की औरत बैठी थी। उसने भी उत्सुक नेत्रों से उस मर्द के अनुरोध का ही समर्थन किया। दिवाकर बड़े परिश्रम से बहुत से लोगों की झिड़की और लाल लाल आँखों को बर्दाश्त करता हुआ भीड़ के भीतर सावधानी से बच बचाकर पैर रखता हुआ उसके पास आ पहुँचा और उस आदमी ने पास में रखे हुए लोहे के ट्रंक के ऊपर जगह दिखाकर कहा, यह मेरी टीन की संदूक नहीं है साहब, असल लोहे की है, आप बेखटके बैठिए। हाँ महाशय, आपका परिचय? दिवाकर ने कहा, ब्राह्मण। उस आदमी ने फ़ौरन दोनों हाथ बढ़ाकर दिवाकर के जूते के ऊपर से ही उसके चरण धूल लेकर जीभ में, गले में और माथे में बड़ी भक्ति से लगाकर कहा, मैंने तो सोचा था ये कई दिन व्यर्थ ही चले जाएँगे। अच्छा महाशय, आप हैं कहाँ? दिवाकर ने अंगुली से जहाज़ का ऊपरी हिस्सा दिखाया। उसने कहा, केबिन में है। चाहे जहाँ रहिए, शाम को एक बार पैरों की धूल देना ना भूलिएगा। जाइएगा कहाँ? रंगून? दिवाकर ने गर्दन हिलाकर कहा, नहीं, अराकान। अराकान तो मैं भी रहता हूँ, आज बीस बरस से वहीं हूँ। मगर महाशय को तो मैंने पहले कभी नहीं देखा। यहीं पहले पहल जा रहे हैं क्या? वहाँ कोई आत्मीय है? नहीं है? न हो कोई चिंता न कीजिएगा। महाशय के माता पिता के आशीर्वाद से मैं वहाँ का एक बड़ा बाड़ी वाला हूँ। मेरे कई कमरे खाली पड़े हैं, बस आप मेरे साथ ही चलिएगा। फिर पास में बैठी हुई औरत को दिखाकर कहा, यह बाड़ी वाली है। बाड़ी वाली अब तक एक टक दीवार की ओर ताक रही थी। उसने बहुत ही भारी मोटे गले से पूछा, आपकी बहू भी साथ है शायद? दिवाकर का मुँह लज्जा से लाल हो उठा। उसने सिर हिलाकर किसी तरह यह जता दिया कि हैं। इस औरत के माथे में गोधना, मांग में खूब चौड़ा सिंदूर, नाक में नथ और दोनों कानों में बीस तीस बालियाँ थीं। सिर पर एक जरा सा नाम मात्र को आंचल पड़ा था। यह भी उत्साह के आवेश में नीचे खिसक गया था। बोली अच्छा ही हुआ जो आपसे भेंट हो गई। अराकान बहुत बुरी जगह है बाबू। मंगोको का मुल्क है। लेकिन मेरे घर पर किसी की मजाल नहीं कि दांत गड़ावे। मैं ऐसी वैसी बाड़ी वाली नहीं हूँ। उस देश में ऐसा कोई नहीं है जो कामिनी वैष्णवी को डरता न हो। आप मेरी बाड़ी में रहिएगा, कोई डर नहीं है। किराया पाँच रुपये महीना है, लेकिन मैं चार ही लूँगी। हाँ बाड़ी वाले, तुम्हारे कारखाने में इन्हें कोई काम मिल जाएगा ना?
बाड़ी वाले ने जरा इधर उधर करके कहा, सो सो क्यों न मिल जाएगा? दिवाकर ने प्रश्न किया, महाशय का नाम? उसने कहा, हरीश भट्टाचार्य। नाना, हाथ न जोड़िए, अपराध होगा। मैं ब्राह्मण नहीं हूँ, केवल मल्लाह हूँ। लोग आदर करके भट्टाचार्य कहते हैं। मैंने तीन लड़ी की एक कंठी माला पहन ली है और मांस मछली खाना छोड़ दिया है। और बहुत भी कुछ कर चुका हूँ महाशय। दो ढाई हज़ार रुपये खर्च करके चारों धाम हो आया और घर में भी तीन चार साल से नवरात्र में दुर्गा पूजा करता हूँ। अब और क्यों? इसी से बाड़ी वाली से बीच बीच में कहता हूँ कि अराकान में जो कुछ है सब बेच बाच कर चलो, किसी तीर्थ स्थान में चलकर रहा जाए। कहकर वह उदास मुँह बनाकर चुपचाप ऊपर की ओर ताकने लगा। बाड़ी वाली ने अपने स्वाभाविक मोटे गले से जवाब दिया, मैं भी तो यही कहती हूँ, कच्ची उम्र में तकदीर के फेर से जो कुछ किया है सो तो किया ही है, वह कुछ मेरे माथे पर थोड़े ही लिखा है। मैं भी कहती हूँ बाड़ी वाले से कि बस अब और नहीं चलो, यहाँ से चलें। यूँ कहकर वह भी आँखें ऊपर करके सुन्न होकर बैठी रही। दिवाकर पक्का आदमी न था। इस सब इतिहास का निगूढ़ तत्व कुछ भी न समझ पाकर वह भी चुपचाप बैठा रहा। बाड़ी वाली बोली, हाँ बाड़ी वाले, तो फिर अब चूड़े भिगो दूँ? बाड़ी वाले का ध्यान उचट गया। उसने धीरे धीरे कहा, भिगो दो। संसार से अनभिज्ञ दिवाकर इस इशारे का मतलब अब समझा। उठकर खड़े होकर बोला, अब मैं जाता हूँ, फिर आऊँगा। हरीश से विदा होकर दिवाकर बिना नहाए खाए ही डेक के एक आराम कुर्सी पर लेटकर सो गया। वह जान ही न पाया कि जहाज़ कब नदी के गंदेले पानी से निकलकर खारी सागर के काले काले अथाह पानी में पहुँच गया है। लोगों के अस्फुट कोलाहल से दिवाकर की नींद खुल गई। उसने आँख खोलकर सामने देखा, लाल लाल सूर्य डूब रहा है। बहुत से लोग तर्क वितर्क करते करते यही देख रहे थे। जिस सूर्यास्त का विवरण उसने पहले अंग्रेज़ी और बांग्ला की पुस्तकों में अनेकों बार पढ़ा, वही सूर्यास्त। यह वही सचमुच का समुद्र है। चारों ओर दृष्टिपात करके उसने एक बार उस अनंत जलराशि को देख लिया और फिर अस्त हो रहे सूर्यदेव को नमस्कार करते ही उसकी आँखों में आँसू भर आए। सूर्य के अस्त हो जाने पर वह भी उधर ही ताकता रहा। क्रमशः आकाश और जल दोनों का एक सा गहरा काला रंग हो गया। तब भी दिवाकर वैसे ही रेलिंग पर झुका स्तब्ध होकर ताकता रहा। रात की ठंडी हवा तेज़ी के साथ चलने लगी। ऊपर का डेक लगभग जनशून्य हो चला था। सिर के ऊपर कृष्ण पक्ष का गहरा काला आकाश था और नीचे सागर का वैसा ही गहरा काला जल। दोनों के बीच दिवाकर ने अपने हृदय की बहुत गहरी कालीमा को डुबा दिया और कुछ देर के लिए उसे कुछ स्वस्ति मालूम हुई। इसी समय अचानक किसी के कोमल हाथ के स्पर्श से उसका ध्यान उचट गया। चौंक कर देखा, किरणमयी है। किरणमयी ने कहा, क्या हो रहा है लल्ला? तुमने क्या मरने का प्रण करके अनशन व्रत लिया है? दिवाकर ने जवाब नहीं दिया, मुँह फेर कर चुप हो रहा। किरणमयी क्षण भर उत्तर की राह देखकर भीतर आओ कह के ज़ोर करके उसे अपने केबिन के भीतर खींच कर ले गई और फर्श के ऊपर बिछाए गए बिछौने पर बिठाकर बोली, और कुछ अगर न समझो तो कम से कम यह तो समझ रहे हो ना कि सौ बार रोने धोने पर भी जहाज़ तुमको लौटा कर नहीं ले जाएगा। खाना पीना छोड़कर सूख कर मरने से भी नहीं और सागर के जल में फांद पड़ने से भी नहीं। अराकन जाना ही होगा। तो फिर क्यों अपनी देह सुखाकर मुझे भी सुखा रहे हो? जो मैं देती हूँ उसे जितना खा सको खा लो। उसके बाद जहाज़ जब अराकान पहुँच जाए, तब जहाँ तुम्हारी मर्ज़ी हो खुशी से उतर जाना। जब खुशी हो तब लौट जाना। मैं तुम्हारी कसम खाकर कहती हूँ लल्ला, रोकूँगी नहीं। कहते कहते ही किरणमयी का कंठ स्वर उग्र हो गया और भूख प्यास से व्याकुल नेत्र आग की तरह दीप्त हो उठे। दिवाकर सिर उठाकर मुग्ध की तरह ताकता रहा। आज इतने दिनों के बाद उसे जान पड़ा कि जैसे पर्दे की आड़ में वह अकस्मात सत्य वस्तु के दर्शन पा गया। किरणमयी के दोनों सुंदर नेत्रों की वासना दीप्त भूखी नज़र के भीतर और चाहे जो हो, उसके लिए प्यार की एक बूंद भी नहीं। तथापि उसने कुछ भी न कहा। चुपचाप नज़र नीची करके दोनों घुटनों के बीच मुँह डालकर पत्थर की मूर्ति की तरह बैठा रहा। क्षण भर बाद ही किरणमयी उठी और एक हांडी के भीतर से कुछ मिठाई एक छोटी सी रकाबी में रखकर ले आई और दिवाकर के सामने घुटने टेक कर ऊँची होकर बैठ गई। फिर ज़बरदस्ती एक हाथ से उसका मुँह उठाकर दूसरे हाथ से एक एक मिठाई का टुकड़ा उसमें डालने लगी। इसी तरह सब मिठाई खिलाकर किरणमयी ने क्षण भर जैसे अपने मन में कुछ सोचा, फिर झुककर दिवाकर के गीले होठों को चूम लिया और वह खिलखिलाकर हंस पड़ी। इस विषाक्त चुंबन और निष्ठुर हँसी को दिवाकर ने अपनी सारी शक्ति एकत्र करके सह लिया। किंतु रात को जब एक ही बिस्तर पर एकत्र सोने की तैयारी होने लगी, तब उससे किसी तरह नहीं रहा गया। उठकर खड़े होकर उसने कहा, यह नहीं होगा भाभी, मुझसे यह किसी तरह नहीं हो सकेगा। मुझे छोड़ दो, मैं बाहर किसी भी जगह जाकर पड़ रहूँगा, लेकिन तुम्हारी इस आज्ञा का पालन करने के लिए किसी तरह इस केबिन में रात न बिता सकूँगा। किसी तरह नहीं, किसी तरह नहीं। किरणमयी बिछौना बिछा रही थी, घूमकर खड़ी हो गई। दिवाकर फिर दृढ़ स्वर में कह उठा, यह किसी तरह न होगा। किरणमयी ने पहले हंसने की चेष्टा की, किंतु हँसी नहीं आई। बोली, क्या ना होगा लल्ला? सोना? उसकी दोनों आँखें गोली खाई हुई शेरनी की तरह धक धक करके जल उठी। उसने दांत से दांत दबाकर धीरे से कहा, तुम क्या सोचते हो कि भले घर की बहू को घर से निकाल कर लाना इतना सहज है? या तुम ऐसे दूध पीते बच्चे हो कि किसी काम का क्या फल होगा तुम कुछ भी नहीं समझते? सोचा होगा कि सारा अपराध मेरे सिर पर डालकर मज़े से भले मानुस की तरह इस देश से लौटकर अपने उपेन दादा के पैर छूकर कसम खाकर कहोगे कि तुम साधु पुरुष हो और तुम्हारे उपेन दादा सिर ऊँचा करके चलेंगे। यह न होगा लल्ला, तुम मेरी सब बातें नहीं समझोगे, समझने की ज़रूरत भी नहीं है। तुम साधु पुरुष हो या नहीं, इसकी मुझे कोई चिंता नहीं। किंतु अपराध के बोझ से जब मेरा सिर झुक जाएगा, तब तुम्हारे उपेन दादा को सिर ऊँचा करके चलने लायक मैं किसी तरह नहीं रहने दूँगी, यह तुम निश्चय जान रखो। यह कहकर वह फिर शयन रचना में लग गई और पास ही गद्दीदार बेंच के ऊपर दिवाकर जड़ मूर्ति की तरह सिर नीचा करके बैठा रहा। रात को दोनों पास पास सोए। भाग्य के फेर से सर्वत्र दान करके राजा हरिश्चंद्र ने जैसे डोम के हाथ आत्मसमर्पण किया था, वैसे ही दिवाकर ने इस घोर पापिष्ठा की सेज पर आत्मसमर्पण कर दिया। रात भर दिवाकर की तंद्रा से ढके हुए दोनों कानों में न जाने कहाँ का अस्फुट रोना एक प्रवाह की तरह आकर पहुँचता रहा और उसी के बीच में न जाने किन की क्रुद्ध लंबी साँसें रह रहकर गरज कर उठने लगी। सवेरे के लगभग एक झोंका खाकर वह एकदम सजग हो उठा और उसे मालूम हुआ कि बाहर बहुत तेज हवा चल रही है, जिससे जहाज़ डोल रहा है। आँखें खोलकर देखा तो उसकी छाती पर किरणमयी का कोमल बायां हाथ निद्रित काले सांप की तरह पड़ा हुआ है। कहीं जागकर वह उसे डस न ले, इस आशंका से उठने का साहस नहीं किया। आँखें मूंदा पड़ा रहा। हवा और जहाज़ के डोलने का वेग क्रमशः बढ़ने लगा और उससे किरणमयी की नींद खुल गई। उसने दिवाकर की छाती पर पड़े हुए शिथिल हाथ को जरा दबाकर धीरे से पूछा, बाहर क्या हो रहा है? तूफ़ान है ना? दिवाकर ने कहा हाँ। तो उपाय? दिवाकर ने कुछ जवाब नहीं दिया। किरणमयी ने मन ही मन हंसकर कहा, शायद भगवान से प्रार्थना कर रहे हो कि जहाज़ डूब जाए, क्यों न लल्ला? दिवाकर ने कहा, न। किरणमयी ने कहा, बस छोटी सी ना, तुम मनुष्य हो या पत्थर लल्ला? और दिवाकर को छाती के ऊपर ज़ोर से खींचकर दबा लिया और कहा, जहाज़ अगर डूबे तो हम दोनों इसी तरह मरें, किनारे जाकर लगेंगे, लोग देखेंगे, अखबारों में छपेगा, तुम्हारे उपेन दादा पढ़ेंगे, या कैसा रहेगा लल्ला? चित्र का यह अंश जो किरणमयी ने हँसी के छल से खोलकर दिखाया, इसकी कोई जगह दिवाकर के निकट शून्य न थी। वह मन ही मन कुंठित होकर धीरे धीरे अपने को बाहुबंधन से छुड़ाकर बैठ गया, फिर वहाँ से लड़खड़ाता हुआ चुपचाप बाहर निकल गया।
लेकिन बाहर आते ही रात भर की जमी हुई सारी ग्लानि की जलन जैसे इंद्रजाल की तरह उड़ गई। आंधी ने अभी ज़ोर नहीं पकड़ा था तो भी सागर के जल का यह कैसा विराट रूप है। सामने के सीमाहीन विस्तार का जो कोई स्थान उसकी नज़रों में पड़ा, वही उसकी सारी अज्ञता के बाहर था। पास ही एक कुर्सी पड़ी थी, उस पर बैठकर वह एक टक समुद्र की ओर ताकने लगा। हृदय के भीतर न जाने कैसा होने लगा। उसका अस्पष्ट भाव से अनुभव करने के सिवाय बुद्धिपूर्वक हृदय संगम करने की शक्ति उसमें नहीं थी। जहाज़ के ऊपर उद्दाम लहरें सफ़ेद फेने का किरीट सिर पहनकर उन्मत्त की तरह फांदी पड़ रही थी। फिर चूर चूर होकर न जाने कहाँ लुप्त हो जाती थी। फिर उठकर दौड़ती थी, टकराती थी और फिर गायब हो जाती थी। इसी तरह का आघात अभिघात का अद्भुत खेल दिवाकर मुग्ध नेत्रों से आत्मविस्मृत होकर देखने लगा। ऊपर पूर्व दिशा के आकाश में दिगंत से काले भूरे बादल पहाड़ों की तरह जमा होकर उठ रहे थे और उनके पीछे बाल सूर्य निकला कि नहीं, एक किरण भी इसकी खबर नीचे आने के लिए राह नहीं पा रही थी। क्षण भर के बाद डेक के ऊपर खलासी लोग व्यस्त भाव से इधर उधर आने जाने लगे और ऊपर कप्तान का घंटा बार बार ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। आकाश के बादलों और सागर की लहरों ने यह खबर की कि आंधी का वेग उत्तरोत्तर बढ़ रहा है और भविष्य में और भी बढ़ेगा। ब्रिज पर खड़े कप्तान से लेकर नीचे की कामिनी वैष्णवी तक सबको सुस्पष्ट घोषणा के साथ बतला दी गई। इसी समय एक खलासी ने आकर कहा, बाबूजी, पानी बरसने में अब देर नहीं है। यहाँ इस आंधी पानी में बैठकर क्यों कष्ट पावेंगे? भीतर केबिन में चले जाइए। देखिए वहाँ क्या हो रहा है। दिवाकर ने घबरा कर पूछा, क्या हुआ वहाँ? खलासी चटगांव का रहने वाला मुसलमान था। उसने हँसते चेहरे से पूर्व बंगाली की दुर्बोध बांग्ला में कहा, कुछ नहीं हुआ, लेकिन जहाज़ बहुत झोंके खा रहा है कि नहीं? इसी से कहता हूँ कि बाबूजी वहाँ जाकर देखिए, औरतों का क्या हाल है। इतने झोंके बर्दाश्त करना बहुत कठिन है। दिवाकर ने उठकर खड़े होते ही समझ लिया कि खलासी का कहना बिल्कुल सच है। वह गिर पड़ता था, खलासी ने पकड़ लिया और कहा, चलिए बाबूजी आपको पहुंचाऊं। उसकी सहायता से किसी तरह दिवाकर केबिन के द्वार तक पहुँचा। दरवाज़ा ठेलकर भीतर जाकर देखा, किरणमयी नीचे का बिछौना छोड़कर पास के लोहे के बेंच के ऊपर पेट के बल पड़ी हुई उसके एक सिरे को ज़ोर से पकड़े हुए है। दिवाकर धीरे धीरे जाकर उसके सिरहाने बैठ गया, बोला, कष्ट हो रहा है भाभी? किरणमयी कुछ बोली नहीं, न सिर उठाया, केवल दिवाकर की गोद में अपना हाथ रखकर चुपचाप पड़ी रही। जहाज़ उलटने पलटने लगा। बाहर क्रुद्ध पवन गो गो सो सो करके चीखने लगा और उत्ताल तरंगों का जो खेल अभी दिवाकर बाहर देख कर आया था, उसी के उछलते हुए जलकण वेग से छोटी सी खिड़की के शीशे पर बारंबार पछाड़ खा खा कर गिरने लगे।
दिवाकर ने देखा इस छोटी सी कोठरी से इस समय भी अंधकार अच्छी तरह से गया नहीं है और नीचे रात का बिछौना वैसा ही बिछा है। पल भर में ही उसे बीती हुई रात की सारी याद ने चक्की के पाट की तरह दबा दिया। उसके सिर में चक्कर सा आ गया और वहाँ बैठे रहने की सारी शक्ति जैसे कोई उसके शरीर से खींच ले रहा है। यह स्पष्ट अनुभव करके दिवाकर वहीं उस संकरी बेंच के ऊपर ही किरणमयी के सिर के पास सिर रखकर मूर्छित की तरह लेट गया। किरणमयी ने उसके सिर को हाथ से सहलाते हुए कोमल स्वर में कहा, लेट क्यों गए? सिर में चक्कर आ रहा है? दिवाकर ने कहा हाँ। किरणमयी ने क्षण भर चुप रहकर पूछा अच्छा लल्ला, तूफ़ान तो क्रमशः बढ़ता ही जा रहा है, क्या तुम्हें ऐसा लग रहा है कि जहाज़ डूब जाएगा? दिवाकर ने कहा, ना। किरणमयी ने कहा हाँ या ना, यही दो अक्षर तुम्हारे मुँह से निकलते हैं, क्या तुम अदालत में गवाही दे रहे हो? यह कहकर वह बहुत देर तक चुपकी पड़ी रही, कुछ देर बाद धीरे से बोली, अगर डूबेगा नहीं तो भी इस तरह कितने दिन चलेगा? दिवाकर को कुछ उत्तर न देते देखकर किरणमयी ने हाथ से उसका सिर सहलाकर कहा, सुन नहीं पा रहे हो क्या? दिवाकर ने कहा, सुन पा रहा हूँ, जितने दिन चल सके चले। किरणमयी ने कहा, उसके बाद? दिवाकर ने कहा, उसके बाद भी समुद्र में पानी रहेगा, गले में फंदा लगाने के लिए रस्सी भी मिल जाएगी, दोनों में से कोई एक चीज़ छांट लेनी होगी। किरणमयी बहुत देर तक चुपचाप पड़ी रही, फिर सहज स्वर में बोली, नहीं, यह न करो, घर लौट जाओ, तुम मर्द के बच्चे हो, जाकर कुछ बनाकर कह देने से भी झंझट मिट जाएगा। बहुत मुमकिन है इसकी ज़रूरत भी न पड़े, तुम्हारा अपना कोई आदमी इस बात को लेकर आंदोलन नहीं खड़ा करेगा। दिवाकर चुप हो रहा। ऐसा प्रस्ताव चाहे जितना लुभाने वाला क्यों न हो, वह अपने मन में ग्रहण नहीं कर सका। बहुत देर तक चुप रहने के बाद वह बोला, और तुम? किरणमयी ने पहले की ही तरह सहज शांत स्वर में कहा, मैं जहाँ जा रही हूँ वहीं रह जाना होगा। दिवाकर के मन में संदेह उत्पन्न हो गया। बोला, किस तरह रह जाओगी भाभी? वहाँ तुम्हारा कौन है? कोई नहीं। तो फिर? तो भी रह जाना होगा। दिवाकर उत्कंठा के मारे उठ बैठा, बोला, जरा स्पष्ट करके बताओगी ना भाभी? कहती हो कोई नहीं, फिर कैसे रह जाओगी? समझ में तो मेरी कुछ नहीं आता, तुम क्या वहाँ अकेली रहोगी?
किरणमयी हँसी। वह हँसी दिवाकर देख न पाया। देख पाता तो चौंक जाता। कुछ देर चुप रहकर किरणमयी ने धीरे से जवाब दिया, नहीं लल्ला, अकेली न रह सकूँगी, मेरी उम्र वैसी नहीं है, लेकिन तुम्हारे आगे उन सब बातों की चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। और उसने दिवाकर का दाहिना हाथ सहसा अपने मुख के ऊपर खींच कर रख लिया और अत्यंत व्यथित स्वर में कहा, लेकिन मैंने तुमको भी व्यर्थ कष्ट दिया, इसके लिए क्षमा मांगती हूँ लल्ला। दिवाकर फिर अवसन्न की तरह लेट रहा। सब बातें तो उसने निसंशय रूप से समझ नहीं पाई, किंतु इतना समझ लिया कि घर लौट जाने की अंधकार में राह के लिए जो आशा का दीपक घड़ी भर पहले ही उसने मूड की तरह जलाया था, उसे बुझा देने का समय आ गया है। दीपक बुझा अवश्य, लेकिन उसकी दुर्गंध फैलाने वाली भाप से दिवाकर का अंतःकरण एकदम भर गया। वह रुंधी हुई सांस और गहरी वेदना से एकदम खड़ा हो गया और फिर बैठ गया। फिर तीखे स्वर में पूछा, तुम क्या दिल लगी कर रही थी भाभी? मुंहचोर और लजीले दिवाकर की इस आकस्मिक उग्रता से किरणमयी चौंक उठी और बोली, कैसी दिल लगी लल्ला? घर लौट जाने की बात, इस विद्रुप की क्या ज़रूरत थी? हँसी या व्यंग मैंने तो कुछ भी नहीं किया। तो क्या यह सच है? सच ही तो है भाई। तो फिर यह भी सच है कि तुम अकेली रह जाओगी? हाँ, यह भी सच है। और इसी से शायद आराकन जा रही हो, लेकिन किसके पास किस तरह रहोगी? इसके उत्तर में किरणमयी ने केवल एक सांस छोड़ी। वह अच्छी तरह जानती और समझती थी कि उन दोनों का यह भागना दिवाकर के लिए कैसा अस्वाभाविक है और इसकी लज्जा उसके लिए कितनी दुस्सह है। और यह भी किरणमयी को अच्छी तरह मालूम था कि इस दारुण अवस्था संकट में पड़कर उसका मन कहाँ तक विकल हो गया है। दिवाकर को उसने प्यार भी नहीं किया, प्यार करना असंभव है। तो भी आश्चर्य की बात है कि उसकी परिपूर्ण उदासीनता से वह मन ही मन अब तक व्यथा ही पा रही थी। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।